नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra Solution पर और मैं हूं Ganesh Ojha. दोस्तों, जिन्होंने भी प्री BSTC के फॉर्म भरे थे तो वो विद्यार्थी जो कि इस परीक्षा में असफल हो गए थे और जिन्होंने काउंसलिंग करवाई थी और जिनको कॉलेज अलॉटमेंट नहीं हुए थे, तो उनकी फ़ीस है जो प्रारंभिक शिक्षा विभाग ने वापस लौटाना शुरू कर दिया है। तो कैसे उसके फॉर्म भरे जाएंगे और कब है उसकी लास्ट डेट, वो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों आ जाना है आपको इस वेबसाइट के ऊपर। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है प्री डीलेड डॉट कॉम, तो आपको इसी साइट के ऊपर आना है, अन्य किसी साइट पर आपको नहीं जाना। दोस्तों यहाँ पर प्रवेश में असफल रहे विद्यार्थियों को पंजीयन शुल्क राशि लौटाने बाबत आप यहाँ पर नोटिफिकेशन भी पढ़ सकते हो। यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आपको दी हुई है और इसमें क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होगी वो भी आपको बताया गया है। इसमें लिखा है कि प्री डीएलएड परीक्षा 2020 के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से प्रवेश प्रक्रिया संपन्न होने के पश्चात प्रवेश में असफल रहे अभ्यर्थियों को शुल्क राशि लौटाई जानी है। एतदर्थ अधिकृत वेब पोर्टल पर रिफंड मॉड्यूल प्रदर्शित किया जा चुका है। एतदर्थ अभ्यर्थियों को चाहिए कि वे अपने बैंक डिटेल्स की प्रविष्टियां सावधानीपूर्वक करें ताकि शुल्क की राशि है जो उनके खाते में लौटाई जा सके। तो दोस्तों आपको इसमें अभ्यर्थी को, अभ्यर्थी के माता-पिता या इन तीनों में से किसी एक का खाते का विवरण आपको प्रयोग करना है। यानी दोस्तों अभ्यर्थी अपना खाता डाल सकता है, अपने माता-पिता में से किसी का भी खाता नंबर यहाँ पर डाल सकता है, तो उनके खाते में है जो राशि लौटाई जा सकती है। तो अब आपको यहाँ पर कैसे फॉर्म भरना है उसके बारे में मैं जानकारी दे देता हूँ। आपको वापस इसी साइट के ऊपर आ जाना है। यहाँ पर कैंडिडेट लॉगिन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यदि दोस्तों आपके पास में आईडी और पासवर्ड है तो ठीक है, यदि आपके पास में आईडी और पासवर्ड नहीं है तो आप फॉरगॉट एप्लीकेशन आईडी इसके ऊपर क्लिक करके आप अपनी डिटेल्स भर करके सबमिट करोगे तो आपको आईडी और पासवर्ड है जो मिल जाएंगे। यदि दोस्तों आप पासवर्ड भूल चुके हो तो फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर दोगे, और यदि आपका मोबाइल नंबर भी आपके पास में नहीं है तो आप यहाँ पर चेंज मोबाइल नंबर पर भी क्लिक करके पूरी डिटेल्स है जो डाल करके आप सबमिट बटन पर क्लिक कर सकते हो, तो आपका जो आईडी और पासवर्ड है जो मिल जाएंगे। दोस्तों मेरे पास में आईडी और पासवर्ड है तो मैं यहाँ लॉगिन बटन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं इसके ऊपर लॉगिन करूँगा तो लॉग्ड इन सक्सेसफुल यहाँ लिखा हुआ आ गया। तो यहाँ पर पूरी डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पर जो एप्लीकेशन आईडी है वो आपको मिल जाएगी, इसके बाद में उसका नाम मिल जाएगा, इसके बाद में यहाँ पर कोर्स का नाम आ जाएगा, यहाँ पर फीस पेमेंट फॉर यानी किसके लिए आपने पेमेंट किया था वो आ जाएगा, यहाँ पर टोटल फीस आ जाएगी। तो दोस्तों इसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है पेमेंट स्टेटस नॉट डन, तो इसके बाद में यहाँ पर पेमेंट रिसिप्ट आपको मिल जाएगी, रिजल्ट मिल जाएगा, और यहाँ पर आपको जो अंतिम ऑप्शन है वो लिख मिल जाएगा कि apply for registration fees refund. जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो दोस्तों अभी ये साइट है जो अपडेट नहीं हुई है। यहाँ पर लिखा हुआ try after some time be right back, यानी जल्दी ही हम वापस आएंगे, यानी जल्दी ही इसके जो फॉर्म हैं वो शायद हो सकता है कल तक शुरू हो जाए, यानी छः पाँच दो हज़ार इक्कीस तक ये शायद फॉर्म शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों यही छोटी सी जानकारी मेरे पास में थी। जिन्होंने भी फॉर्म भरा है, जो असफल हो चुके हैं काउंसलिंग में और जिनको कॉलेज अलॉटमेंट नहीं हुआ है, वो अपनी रिफंड फीस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यही छोटी सी एक जानकारी मेरे पास में थी जो मैंने आपको दी है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। दोस्तों यदि चैनल के ऊपर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा लेना ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।